सोलन में पहली वार इंस्ट्यूट आफ चार्टेड एकाउंटेड हिमाजल परदेश इकाई द्वारा किर्कट करत्योगिता का आयोजिन किया गया जिसमें परदेश इकाई की टीम सीए इलेवन और प्रेस इलेवन शिमला के बीच किर्कट मैज खेला गया पहले बल्ले बाजी करते हुए सीए इलेवन ने निर्धारित बीस ओवर में 116 रन का स्कोर बनाया इसमें सरवादे का अरुन गिरी ने 49, योगेश वर्मा ने 23 और शिव गर्ग ने 11, राजेश ने 8 रन का योगदान दिया वहीं प्रेस 11 शिमला की ओर से अनुराज शर्मा ने 3, देविंदर ने 2 और कुलवंत वा मनोज ने 1 एक एक विगट लिये जबाब में बल्ले बाजी करने उतरी प्रेस 11 शिमला के 6 ओवर रहते ही लक्षे हासिल कर गई प्रेस 11 की ओर से सतनाम ने 32, पावन भारदवाज ने 30 वा धरमेंदर ने 28 रनों का योगदान दिया सीए 11 की ओर से जगदीश, योगविंदर, योगेश, आरुणवा, पंकज और अजेसूद ने सरहनी परदर्शन किया इस दुरान बतार मुख्यतिती पहुंचे सीए अनिलसूद ने कहा कि परदेश हीकाई दौरा पहली वार किरकट मैच का आयोजिन किया गया जिसमें स्बी खिलाडियों ने अपनी परतिबा गावप परदर्शन किया है मैच के अंत में मुख्यतिती सीया निलसू द्वारा खिलाडियों को पुर्षकार दे कर भी सम्मानित किया गया इसका सभी चांटे का जो निया गया और बड़ा कांटे का जो नियाच रहा ये प्रेस कलब के लिए भी एक चालू हो रहा होगा कि इस्ता का एक टूर्नमेंट तो नहीं मतलब इस अईवजन किया गया जो फेला गया और भी आसा होता रहे हम ऐसे कामना करते हैं और सारे चांटे कॉंटेंट्स और भी इस एक्टिविटी में जुड़े इसी कले एक्टिविटी में जुड़े तो हम ऐसा चाहेंगी तो हम इसा चाहेंगी